Hello friends, welcome to Vidya ki janani. आज हम लोग इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्न सुनेंगे और सुनते सुनते आसानी से सारे प्रश्न बहुत ही आसान लगने लगेंगे। तो आप इसके बिल्कुल मत करिएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। प्रथम बैठक के दौरान संविधान सभा का जो अस्थायी अध्यक्ष बने थे वो सच्चिदानंद सिन्हा जी को चुना गया था। जो अस्थायी अध्यक्ष बने थे वो सच्चिदानंद सिन्हा बने थे। 11 दिसंबर 1946 को गठित जो संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया था। पहले अस्थायी रूप में सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था और बाद में अस्थायी रूप से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। संविधान सभा द्वारा संविधान निर्माण में दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा था। संविधान सभा में जो संविधान सभा द्वारा संविधान निर्माण में समय लगा वह दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय लगा। संविधान सभा के संवैधानिक जो सलाहकार पद पर श्री बी एन राव को नियुक्त किया गया था। सलाहकार के पद पर बी एन राव को नियुक्त किया गया था। भारत को 26 जनवरी 1950 को 1950 को गणराज्य घोषित किया गया। भारत को 26 जनवरी 1950 को गणराज्य घोषित किया गया था। गणराज्य का अर्थ है कि राष्ट्र का राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होगा, अनुवांशिक नहीं। जब संविधान लागू हुआ तब उसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद तथा आठ अनुसूचियां थीं। मौलिक अधिकार छह हैं। वह मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं आप सुनिए। पहला है समानता का अधिकार जो अनुच्छेद 14 से 18 में है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार जो अनुच्छेद 19 से 22 तक है। शोष तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार जो अनुच्छेद 23 से 24 अनुच्छेद 23 से 24 तक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 तक है। और संस्कृति और शिक्षा का अधिकार ये अनुच्छेद 29 से 30 तक है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में है। मौलिक अधिकार छह हैं। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शिक्षा का अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये छह मौलिक अधिकार हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का मुख्य उद्देश्य भारत में आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आर्थिक और सामाजिक लो, लोकतंत्र की स्थापना करना है। मूल कर्तव्यों को उल्लेख भारतीय संविधान में भाग चार के अनुच्छेद इक्यावन में किया गया है। भारत में कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति है। भारत में जो कार्यपालिका का प्रधान है वह है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों तथा राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य मिलकर करते हैं। राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है संसद के दोनों सदनों तथा राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य मिलकर करते हैं। भारत में संसदीय और संघीय शासन प्रणाली है। भाषण, भारत में संसदीय और संघीय शासन प्रणाली है। संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग हैं। संविधान के अनुसार राज्य के तीन अंग हैं, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका। अस्पृश्यता के कारण किसी अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार दंडनीय अपराध है, अनुच्छेद सत्रह में है। अस्पृश्यता के कारण किसी अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार दंडनीय अपराध है, ये किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद सत्रह में है। मौलिक अधिकार को अंतरात्मा बोला गया है। मौलिक अधिकार को हम अंतरात्मा बोला जाता है। मौलिक अधिकार छह हैं। अनुच्छेद इक्कीस जीवन जीने का अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद इक्कीस जीवन जीने का अधिकार से संबंधित है। जीवन जीने का अधिकार संबंधित है। शिक्षा गरिमामय जीवन जीने में सहायता करती है। शिक्षा जीवन जीने में सहायता करती है। वकील रखने का अधिकार अनुच्छेद 22 में है। वकील रखने का अधिकार अनुच्छेद 22 में है। संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद 32 में है। जो संवैधानिक उपचार का अधिकार है वह अनुच्छेद 32 में है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवादों का निर्णय उच्चतम न्यायालय करता है। राष्ट्रपति के जो निर्वाचन संबंधी कोई विवाद होता है तो वह उच्चतम न्यायालय उसका हल करता है, उसका निर्णय करता है। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होती है वह राष्ट्रपति में निहित होती है। राष्ट्रपति लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय प्रतिनिधियों को मनोनीत करता है। प्रधानमंत्री की सलाह पर ही राष्ट्रपति लोकसभा को भंग करता है। प्रधानमंत्री की सलाह पर ही राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोक लोकसभा। संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा को उच्च सदन एवं द्वितीय सदन के नाम से जाना जाता है। राज्यसभा को उच्च सदन और द्वितीय सदन के नाम से जाना जाता है। राज्यसभा को और क्या कहते हैं? तो उच्च सदन कहते हैं और द्वितीय सदन भी कहा जाता है राज्यसभा को। राज्यसभा का गठन तीन अगस्त उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। राज्यसभा का गठन हुआ था वो तीन अगस्त उन्नीस सौ बानवे को हुआ था।
सॉरी फ्रेंड्स, राज्यसभा का गठन 3 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। राज्यसभा में अधिकतम 250 सदस्य हो सकते हैं। राज्यसभा में अधिकतम 250 सदस्य हो सकते हैं। राज्यसभा के 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। राज्यसभा के 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है। राज्यसभा का विघटन कभी नहीं होता। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य एक दूसरे वर्ष अवकाश ग्रहण करते हैं। लोकसभा को निम्न सदन के नाम से भी जाना जाता है। लोकसभा को निम्न सदन के नाम से भी जाना जाता है। लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से होता है। लोकसभा का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से होता है। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है। वर्तमान में लोकसभा के 545 सदस्य हैं। वर्तमान में लोकसभा के 545 सदस्य हैं। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। जो लोकसभा का कार्यकाल होता है वह पाँच वर्ष का होता है। लोकसभा का न्यूनतम दो सत्रों के मध्य छः महीने से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। लोकसभा के जो न्यूनतम सत्रों में अंतराल होना चाहिए वो छः महीने का केवल होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्य करते हैं। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्य करते हैं। लोकसभा में उपस्थित मत देने वाले सदस्यों में बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को उसके पद से हटाया जा सकता है। लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र परस्पर एक दूसरे को देते हैं। धन विधेयक को लोकसभा अध्यक्ष प्रमाणित करता है। धन विधेयक को लोकसभा अध्यक्ष प्रमाणित करता है। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। राज्य सरकार का प्रमुख राज्यपाल होता है। राज्य सरकार का जो प्रमुख होता है वह राज्यपाल होता है। राज्य विधानमंडल के अंग, राज्य विधानमंडल के जो अंग हैं वो राज्यपाल है और विधानसभा एवं विधान परिषद है। राज्य विधानमंडल के तीन अंग हैं, राज्यपाल, विधानसभा एवं विधान परिषद। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। राज्यपाल की जो नियुक्ति करता है वो राष्ट्रपति करता है। राज, राज्यपाल की पदा पदावधि पद ग्रहण की तिथि पाँच वर्ष तक की होती है। राज्यपाल पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं। विधान परिषद युक्त राज्य बिहार, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र तथा जम्मू एवं कश्मीर है। विधान परिषद युक्त जो राज्य हैं वो बिहार हैं, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटक है और महाराष्ट्र तथा जम्मू एवं कश्मीर है। किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन संसद करती है। किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन संसद करती है।
राज्य सरकार का वास्तविक प्रधान मुख्यमंत्री होता है। राज्य सरकार का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल केवल पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक है, उसके बाद उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते संचित निधि पर भार, भारित होते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय की जो न्यायाधीशों की नियुक्ति करना होता है तो वो राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालयों में अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अधिकतम उम्र सीमा बासठ वर्ष है। उच्च न्याय न्यायालय की अधिकतम उम्र सीमा बासठ वर्ष है। भारत में स्थानीय शासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। संविधान में पंचायतों के गठन का प्रावधान अनुच्छेद 40 में है। जो संविधान में पंचायतों के गठन का प्रावधान है वो अनुच्छेद 40 में है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम सन उन्नीस सौ बानवे बावन में शुरू हुआ था। सामुदायिक विकास कार्यक्रम सन उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ था। बलवंत राय मेहता समिति सन उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी। समिति ने त्रिस्तरीय व्यवस्था वाली पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी। जो बलवंत राय मेहता समिति थी उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी और समिति ने त्रिस्तरीय व्यवस्था वाली पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी। पंचायती राज अधिनियम 2 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को पारित किया गया था। पंचायती राज अधिनियम 2 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को पारित किया गया था। पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक जो पंचायती राज से संबंधित था, नई पंचायती व्यवस्था तीन स्तर की है। जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक था वो पंचायती राज से संबंधित था। नई पंचायती व्यवस्था तीन स्तर की है। पंचायती व्यवस्था के स्तर हैं ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत। पंचायती व्यवस्था के तीन स्तर हैं, ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत तथा जिला पंचायत। पंचायतों की आर्थिक स्थिति की जांच, उन्हें मिलने वाली सहायता एवं अनुदानों की सिफारिश जो राज्य वित्त आयोग करता है। पंचायतों की आर्थिक स्थिति की जांच और उन्हें मिलने वाले जो सहायता एवं अनुदानों की सिफारिश राज्य वित्त आयोग करता है। संविधान के भाग 20 के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है। संविधान के भाग 20 के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है। संविधान संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। संविधान संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। फिर से सुनिए, नियंत्रक महालेखा परीक्षक की जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति करता है। यह अनुच्छेद 148 में है। सार्वजनिक धन का संरक्षण नियंत्रक महालेखा परीक्षक को कहा जाती है। सार्वजनिक धन का संरक्षक नियंत्रक जो महालेखा परीक्षक को कहा जाता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की पदावधि छः वर्ष की होती है और पैंसठ वर्ष की आयु तक ही होती है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की जो पद होती है वो छः वर्ष के लिए होती है या पैंसठ वर्ष की आयु तक होती है। सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी है। महालेखा जो है यह भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी है। यह भारत सरकार को विधि संबंधी विषयों पर सलाह देता है। जो नियंत्रक महालेखा होता है ये भारत सरकार को विधि संबंधी विषयों पर सलाह देता है। भारत का महान्यायवादी किसी भी सदन या उसकी समिति में बोल सकता है, मत नहीं दे सकता। बोल सकता है बल्कि मत नहीं दे सकता, जबकि मत नहीं दे सकता यानी भारत का महा जो महान्यायवादी किसी भी सदन या उसकी समिति में बोल सकता है जबकि मत नहीं दे सकता। चुनाव की अधि अधिसूचना संदर्भानुसार भारत का राष्ट्रपति एवं राज्य या राज्यपाल जारी करता है। चुनाव की अधिसूचना भारत का राष्ट्रपति या राज्य का राज्यपाल जारी करता है। चुनाव प्रचार के समय सीमा की घोषणा निर्वाचन आयोग द्वारा की जाती है। निर्वाचन की तिथि से 36 घंटे पूर्व चुनाव प्रचार का कार्य समाप्त हो जाता है। निर्वाचन की निर्वाचन का जो समय होता है उसके निर्वाचन के समय के 36 घंटे से पहले से प्रचार जो होता है वो समाप्त कर दिया जाता है। निर्वाचन में 10 प्रतिशत या उससे कम मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों की जो जमानत होती है वो वो जब्त हो जाती है।
केसर सांगा कहाँ का ये ग्रंथ है? जो केसर सागा कहाँ का ग्रंथ है? ग्रंथ है तो तिब्बत का है। इसको हिंदू और मुस्लिम दोनों मानते हैं। केरल में यहूदी और अरब व्यापारी पहले आए थे। जो केरल में थे, यहूदी और अरब व्यापारी पहले आए थे। केरल भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोने में बसा हुआ है। केरल भारत के दक्षिणी पश्चिमी कोने में बसा हुआ है। इब, इब्न बतूता ने कहा था कि भारत में मुसलमानों को बहुत सम्मानित नज़र से देखा जाता है। इब्न इब्न बतूता ने कहा था कि भारत में मुसलमानों को बहुत सम्मानित नज़र से देखा जाता है। भारत में क्रिश्चियन को संत थॉमस लेके आए थे। जो भारत में क्रिश्चियन आए थे, वो क्रिश्चियन को भारत में किसने आ, कौन लेके आया था? तो संत थॉमस लेके आए थे। भारत की खोज किसने लिखा है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा था। भारत की खोज पुस्तक किसने लिखा है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। अनेकता में एकता का नारा दिया है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। बी आर अंबेडकर महार समुदाय से संबंधित है। जो बी आर अंबेडकर थे वो महार समुदाय से संबंधित है। विश्व में प्रमुख धर्मों की संख्या है आठ है। विश्व में प्रमुख धर्मों की संख्या आठ है। भारत में सोलह से ज़्यादा भाषाएँ बोली जाती है। भारत में सोलह सौ से ज़्यादा भाषाएँ बोली जाती हैं। सौ से भी ज़्यादा नृत्य किए जाते हैं भारत में। सौ से भी ज़्यादा नृत्य किए जाते हैं भारत में। जाति व्यवस्था असमानता का एक उदाहरण है। जाति व्यवस्था ये असमानता का एक उदाहरण है। सामाजिक मतभेदों की आलोचना पर आधारित पुस्तक स्त्री पुरुष तुलना लिखी गई है ताराबाई शिंदे द्वारा। ये मराठी भाषा में लिखी गई है। पंडित रमाबाई ने किताब लिखा, उच्च जात की हिंदू महिला की दुर्दशा पर लिखा था। पंडित रमाबाई ने किताब लिखा था जो उच्च जात की हिंदू महिला की दुर्दशा पर लिखा था। किसी भारतीय महिला द्वारा लिखा गया पहली आत्मकथा है अमार जीवन। पहली आत्मकथा है अमार जीवन। किसी भारतीय महिला द्वारा लिखा गया पहली आत्मकथा है, लिखी गई पहली आत्मकथा है अमार जीवन। ये बंगाली भाषा में लिखा गया है। उत्तर की तरफ़, उत्तर की तरफ़ मृतकों का जो सिर रखने की सामान्य प्रथा थी, ये कहाँ थी? तो ईमान गाँव में थी। यह ईमान गाँव कहाँ है? तो इनाम गाँव ये महाराष्ट्र में है। उत्तर की तरफ़ मृतकों, जो जो मृत शरीर रहती थी, उसका सिर उत्तर की तरफ़ रखने की प्रथा ये कहाँ थी? तो इनाम गाँव में थी, जो महाराष्ट्र में है।
मैगस्थनीज एक यूनानी राजदूत था। मैगस्थनीज एक यूनानी राजदूत था। मैगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बनकर आया था। मैगस्थनीज एक यूनानी राजदूत था और मैगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बनकर आया था। मैगस्थनीज को सेल्यूकस निकेटर ने भेजा भारत में। मैगस्थनीज को सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था भारत में। चंद्रगुप्त मौर्य सशस्त्र महिलाओं से घिरा रहता था। चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो सशस्त्र जो अस्त्र शस्त्र महिला जो अस्त्र शस्त्र धारण महिलाएँ थी उनसे घिरा रहता था। चंद्रगुप्त मौर्य के जो गार्ड होते थे सोने और चांदी से सजे हाथियों पर सवारी करते थे। चंद्रगुप्त मौर्य के जो गार्ड होते थे वो सोने और चांदी से सजे हाथियों पर सवारी करते थे। चंद्रगुप्त मौर्य लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोता था। चंद्रगुप्त मौर्य लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोता था। फ्रेंड्स, ये रहे इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। और आपको यह ऑडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं।